बिसमिल्लायरामानुरहीम, Assalamualaikum, Welcome to IntelliLogics आज के इस लेक्षर में हम रेडियो बेटन्स डिसकस करेंगे रेडियो बेटन्स क्या करता है? रेडियो बेटन्स अलाव दे यूजर तो सेलेक्ट वन आप्शन फ्रॉम ए सेट means आपके पास अगर multiple options हैं तो उसमें से आप क्या कर सकते हैं? single selection कर सकते हैं with the help of radio buttons यहां पर example है attending yes, maybe, no इन तीन options में से आप क्या कर सकते हैं? एक option जो है आप select कर सकते हैं अब radio buttons को जो आप android में use करेंगे तो इसके लिए हम radio group use करेंगे radio group में यह है कि हर एक जितने में आपके पास radio groups होंगे तो एक group में एक selection जो है वो possible है अब आते हैं उस app की तरफ जो के हम बनाएंगे इस lecture के दोरान उस app का output कुछ इस तरह होगा कि टॉप पे होगा quality of intelligent logic videos पर यहां पर excellent, good, average और bad तो जिसको आप select करेंगे उसके मताबिक आपको एक toast message यहां पर show होगा let's say मैं कहता हूं कि जो videos की quality है that is good तो आप देख सकते हैं कि यहां पर message आ रहा है thank you या let's say मैं कहता हूं कि average है तो भी thank you will try to improve it और let's say bad है तो bad की लाएगा thank you and suggestions for improvement in the comment section तो मैं आपको बार बार यह कहता हूं कि अगर आपको कोई मसले हैं तो आप comment section में लाजमें उसको mention किया करें या अगर आपके जहन में कोई suggestions ए improvement के लिए तो वो भी currently जो इस video के comment section में लाजमें mention करें और excellent thank you and keep watching so आते हैं android studio की तरफ हम एप में यही चीज जो है develop करेंगे already project हमारे पास बना हुआ है और इसके layout में हमारे पास linear layout है orientation इसकी vertical है padding 16 dp है और इसमें एक texture पहले से available है इसका यह text मैं change करके लिखता हूँ quality of intelligent logics videos so basically यह वो text view है जो के हमें just user को बता रहे कि आप फिर जितने भी radio buttons होंगे heading है उसकी लिए अब radio buttons को add करने के लिए हम first of all add करेंगे radio group so मैं radio group का tag start करता हूँ radio group और with match parent or hide rare content और इसको id देते हैं यहां पर क्योंकि इस id के through पर हम इसको access करेंगे वहां पर java के code में और इसको मैं let's say id देता हूँ ratings या just rating so अब इस टेक के अंदर यह जो radio group का tag है इसके अंदर हम क्या करेंगे radio buttons बनाएंगे लेकिन इसको मैं थोड़ा साथ ऊपर से margin देता हूँ margin from the top and there is let's say 20 db ताकि यह जो gap है इस text view के साथ इस यह बढ़ जाए अब यहां पर मैं simply क्या करता हूँ radio button place करता हूँ radio button match parent और rap contact और इसका जो text है वो डिफाइन करता हूँ मैं excellent के नाम से और इसी radio यह बटन को मैं copy और paste करता हूँ यहां पर and control c control v control v and control v so अब चूंके इन तमाम का जो text excellent है so इसका text change करके यहां पर कर देते हैं good और इसका text change करके average और इसका text change करके हम कर देते हैं bad जो के अमीद है bad तो नहीं होंगे बाराल अब इन तमाम रेडियो बटन्स को हम आईडी भी assign कर देते हैं ताके फिर हमें and java के code में help हो इसके लिए मैं use करता हूँ rdb excellent rdb just यह बता रहे कि यह basically जो आईडी है यह एक radio button की id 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 rdb और यह good similarly इसको हम id देंगे यहां पर id rdb average और finally हमारे पास यह जो है इसको हम id देते हैं id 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 rdb bad अब हम आते हैं java के code में और इनकी लिए हम event handling करते हैं event handling इसकी मुक्तलिफ तरीकों से हो सकती है लेकिन जो का recommended है so हम इस group के लिए event handling करेंगे और group में हम देखेंगे जब भी इसका selection change होगी तो वो जो listener है वो execute होगा वो fire होगा so आते हैं मैं activity में और यहां पर मैं लेता हूँ radio group और इस group के लिए नाम देता हूँ rating और इसको हम initialize करते है rating is equal to find view by id r.id. और वहां पर भी हमारे पास rating है इसको alt enter करें और इसको type cast कर देंगे radio group में अब यहां पर मैं एक anonymous inner class के through इसकी event handling करता हूँ set on checked change listener basically हम क्या करने लगे हैं इसको implement करने लगे हैं एक anonymous inner class के through on checked change listener इसको enter करें तो आपके पास यह method है on check change override हो रहा है और हम इसके अंदर क्या करेंगे coding करेंगे basically यह जो method है कब execute होगा जब भी इन जो आपके पास radio buttons है जब भी इसमें से कोई मतलब change होगा इस group के अंदर तो क्या होगा यह event fire होगा और execute होगा अब यहां पर यह जो integer है यह basically id है किस चीज की id है उस radio button की जो यहां पर check हो रहा है let's अगर excellent check होगा तो इस i से आपको इस excellent की id मिलेगी so हम इस तरह करते हैं कि इस wallet से मैं कहता हूँ id और यहां पर मैं एक radio button लेता हूँ radio button is equal to find view by id means यहां पर मैं store करने लगा हूँ reference किस चीज का उस radio button का जो के checked होगा और यहां से मैं इसको id पास कर देता हूँ और इसको हम typecast कर देंगे radio button में so यहां पर आप alt enter करें simply और इसको radio button में typecast कर देंगे अब यह जो radio button है यह basically उन चार radio buttons में से एक radio button होगा जो के checked होगा so हम इस पर switch लगाते हैं और देखते हैं कि कौन सा radio button जो है वो अब check है radio button dot get id अब मैं कहता हूँ कि अगर id क्या होगी case r.id.rdb excellent होगी और केस अगर क्या हो r.id.rdb bad हो यहां पर bad radio button के लिए हम code करेंगे so first of all हम जो excellent अगर click check होगा तो उसके लिए हम करते हैं यहां पर toast show करते हैं toast dot mac text context और यहां पर जो भी आप text pass करना चाहते हैं और length इसको हम long कर देते हैं ताकि यह थोड़ा ज्यादा time के लिए display हो और यहां पर मैं कहता हूँ thank you and keep watching so यह हमने किस लिए किया है यह हमने excellent की लिए किया है इसी toast को मैं copy और paste करता हूँ यह जो बागी हमारे पास radio button जे control V, control V और control V अब यहां पर just मैं कहता हूँ thank you और जब average click होगा तो मैं कहता हूँ thank you and will try to improve it जो वीडियोस हैं उनको हम इंप्रूव करेंगे और अगर बैट क्लिक होगा तो क्या करेंगे आप थेंक यू एंड प्लीज गिव सजेशिशन्स फॉर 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 इंप्रूव्मेंट इन दी कमेंट सेक्शन आफ दी वीडियो यहां पर एक स्पेस दे रहते हैं मींज अगर कोई कहते हैं कि बैर्ड है की वीडियो से क्या होगा थेंक यू एंड प्लीज गिव सजेशन्स फॉर इंप्रूवर इंडी कमेंट सेक्शन सो एप्लिकेशन हमारी रेडी है जी और इसको लाँच करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या आउटपुट मिल रहा है इसको लाँच करते हैं इसको मैंने लाँच किया हुआ है इसको मैं क्लोस कर देता हूँ सो बेसिकली इंटल डेमो आप के अंदर हम काम कर रहे हैं जब एप्लिकेशन लाँच होगी तो आउटपुट आपको कुछ यह नज़र आएगा और जब फिर हम क्लिक करेंगे किसी स्पेसिफिक रेडियो बिटन को अचा अब इनिशली इसमें से कोई भी रेडियो बिटन जो है वो चेक नहीं होगा तमाम जो हैं वो अंचेक होंगे एप्लिकेशन लाँच होगी है क्वालिटी ओफ इनिशली लॉजिक वीडियो अब अगर मैं एक्सिलेंट करूंगा तो थैंक यू एंड कीप वाचिंग का मैसेज आएगा अगर यहां पे हम गुट करते हैं तो जस्ट थैंक यू आएगा यह बेसिकली यहां से आ रहे हैं स अगर एवरिच सेलिक्ट होगा तो विल ट्राय टॉइट विल ट्राय टुइँ इंप्रूव एट अब जो बैट पे क्लिक होगा सो थेंक यू प्लीज गिफ सेज़ेशन फूर इंप्रूव निट अगर आपको वाकि में वीडियो बैट लगती हैं तो पिर कमेंट सेक्शन म काइंटली कमेंट सेक्शन में मस्ट मेंशन करें शुक्रिया लाफिस